हेलो गाईज विल्कम बेक टू टेलिवूड अब्डेट्स कर रहे हैं अभी रीसेंटली वो कलर्स पर ही ओडारिया नाम का तो उडारिया शो बहुत ही जाधा सक्सेस्फुल हो गया है काफी कम टाइम पीरियड में 7 बजे की जैसी उसको अरली टाइम स्लोट मिली हुई थी लेकिन स्टिल वो कलेश टीवी पे बहुत यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है I mean 7 बजे की टाइम स्लोट पर आकर भी वो टॉप 5 शोज में हर बार कॉंस्टेंटली आ रहा है और बहुत यादा हाई टीर पी लेकर आ रहा है हर अफते इंडिया का नंबर 3 शो ऐसे ये नंबर 3 या 4 ऐसे बन रहा है तो गैज उडारियां के बहुत ज़्यादा बड़े सक्सेस के बाद अब रभी दूबे और सरगुन महता दोनों प्लैन कर रहे हैं एक और नया शो लाने को और वो भी कलर्स टीवी पर ही आएगा एस उनकी जो रिलेशन्शिप है कलर्स टीवी के साथ काफी अच्छे हो चुकी है उडारियां वगेरा को वो प्रडूस कर रहे हैं जो की इतना बड़ा सक्सेस साबित हुआ है कलर्स के लिए जिसका इतना बड़ा फैन बेस भी बन गया है टीयार पीज में भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो रवी दूबे और सरगुन महता भी नए साल में 2021 में एक और शो को लेकर आएगे एक और शो को प्रेड्यूस करेंगे जो भी कलर्स टीवी पर ही आएगा अभी के लिए जो भी वो शो लेकर आएगे उस पर बिल्कुल भी इंफॉर्मेशन नहीं है किस तरह का होगा वगेरा वगेरा लेकिन अब उनका ये दूसरा शो होगा जो कि Color TV पे On Air हो जाएगा उडारियां के बाद तो देखते हैं आने वरे साल में नया शो भी उडारियां जितना सक्सेसफुल हो पाएगा सूपर हिट हो पाएगा यहां फिर नहीं बाकी सरगुन महता ने ये भी काया कि अभी के लिए उनको कोई भी इंट्रेस्ट नहीं है टेलिविजन पर एक्टिंग करने का वो पंजाबी मूविज में काफी एदा खुश हैं वहाँ पर उनको जिस तरह के करेक्टर्स वो प्ले करना चाती हैं हैं रवी दूबे भी एक्टिंग वगाऊं एक्टिंग वगाएरा वगार बकार आधार याक्ति मां-लश पार भूहाँ हो उबसु करования offered और अधार के-वाचा को एगा I can't deliver आधार कौने सोभाट कैसे निया देंग अम-दिश्वामिन effort knowledge एक्स्प्लोर करना चाहते हैं ये भी रवी दूबे ने कहा है तो अभी के लिए यही थी न्यूज रवी दूबे और सरगुन महता एक नए शो को प्रडियूस कर रहे हैं जो की कले स्ट्वी पर आएगा अभी के लिए उस शो पे कोई डिटेल्स नहीं है और उस शो पे डिव गुडबाई